है गाइस वेलकम टू दे थंडर वर्ड गाइस आज किस वीड़े में हम फ्रेंच मूवी की स्टोरी एक्स्प्लेंट करने वाल हैं जो कि सरिफ 18 प्लस लोगों के लिए ही हैं क्योंकि इस मूवी में काफी सारे ऐसे बोल्ड एरोटिक सिंस हैं तो शुरू करते हैं अच किस वीडियो को तो अकर आप चलने पर नहीं हो तो चलने को सब्सक्राइब कर दो नोटिफिक एस वाल कम ब्यूल पर कर दो तो या विदावर वेस्टिंगे ने मुट टाइम लेट् सिस्टर होती है रोमेन और पेरे की रोमेन सबसे चोटा लड़का होता है और वो अपने बड़े भाई पेरे से काफी जलस फिल करता है क्योंकि वो उसे काफी कूल होता है इसलिए मेरी जो है यह स्तन जोग देने का काम करती है बटिस बात का जिकर फेमिली में कभी भी नही क्लेरी को जो कि रॉमेन की मौम हैं उसे रॉमेन के प्रिंसिपल स्कुल में बुलाते हैं क्यूंकि रॉमेन बायर जी क्लास के दोरान माइस्टरुबेट करते हुए पकड़ा गया है और उसका वीडियो भी काफे सारे स्टूडेंट्स के पास है तो यहां पर रॉमेन की मौम क मिलने जाती है जहां पर उसे समझाते हैं कि तुमने कुछ गल्ट नहीं किया है तुम चाहों तो मुझे हर चीज़ बता सकती है तो रोमेन कहता है कि मुझे ये सब करने के लिए मेरे फ्रेंड्स ने मुझे इंकरज किया था रोमेन को स्कूल में से कुछ दिन्यूकली निकाल दिया जाता है साम को घर पी क्लेरी उसके हस्बेंट से इस बारे में बात करती है तो हस्बेंट कहता है कि हमने कभी हमारे बच्चों के इस बारे में कुछ बताया ही नहीं है हमें उसे बात करनी चाहिए क्लेरी कहती हैं कि हम अपने बच्चों से हर चीज़ डिसकस कर सकते हैं बट जबाती इस टोपिक के बारें बात करने की तो हम बच्चों को इसी छोड़ देते हैं बेना कुछ बताए देन वो इसी हरकते करते हैं ये कहें कि वो दोनों इंटिमेट होने लगते है अब सुभा अब जबकी रोमेन को स्कूल से निकाल दिया है तो अब वो सिर्फ घर पे ही रहता है और उसकी जो पहली गल्फरेंड थी इसके साथ भी उसका ब्रेक अप हो गया है इसके बारे में वो उसके पैरेंट्स को बताता है बट वह आसे ने लगता है एन रोमेन ये भी कहता है कि स्कुल की एक लड़की है जिसे मैं बहुत ही ज्यादा बातें करता हूँ फिर क्लियर अपने गार्डनर से बेटके कुछ बातें करती है वो कहती है कि तुम्हारी वाइब के मरने के बाद तुम सारे एक संबंद रखते हो या फिर नहीं तो गहता है कि उसकी डेट के बाद उस एक और दुसरी ओरत के साथ प्यार हो गया था बुट से लगता था कि यह चीटिंग होगी उसकी वाइब के साथ देन अब वो सिर्फ मास्टरवेट ही करता है देन रोमेन की पितों से उसके लव लाइव के बारें पूसता है बट रोमेन उनकमफटेबल होके रोते हुए वाँ से चला जाता है अब कुछ दिनों के बाद रोमेन उसकी स्कूल फ्रेंड कोरेल से मिलता है और वो थोड़ी बहुत बातें करते हैं और चलते चलते रोमेन कोरेल को प्रपोस करता है यहां वो दोनों किस करते हैं और वो उसे अपनी फेमिली से मिलवाने के लिए लिके जाता है यहां पर थोड़े देर बात करने के बाद और ड्रिंक लेने के बाद रोमेन और उसके गलफेंड रूम में जाके इंटिमेट होते हैं तेरनों सभी बेट के बाते हैं तो भी रोमेन के भाइबेन कहते हैं कि उन्हें अकले में पौर्णी वीडियोस देखने का काफी सोके और मेरी का वोई फ्रेंट से कहता हैं कि मुझे तो तुम्हारी स्माइल बहुत अच्छी लगती है बट मेरी कहती हैं कि तुम्हें मुझसे प्लेजर मिलता है इसलिए मैं तुम्हें पसंद हूँ अब कुछ देने के बाद सभी बाहर आखे क्रिसमस कार्ड के लिए फोटो सब्सक्राइम कर दो और नोटिफिकेस अंब के बोल पर कर दो तो आज के लिए बस इतना ही मिलता है मेरी अगली वड़ा मतब तक लिए टेक कर एंड बाई